नमस्कार दोस्तों, आपका अपना ही चैनल Village Kisan में आप सभी का स्वागत है। आज बात करूंगा एक ऐसे पौधे के बारे में जो अभी आप देख रहे हैं, ये सभी मसाले को छुट्टी करने वाला ये पौधा है। और इसी पौधे में जो होता है कि गरम मसाले, चिकन मसाले और मीट मसाले का टेस्ट आता है। मतलब जितने भी स्पाइसी पौधे होता है सभी पौधे का मिचोर है ये पौधा। और उस पौधे को देखते हुए ये पौधा जो है जितने भी प्रकार के मसाले होते हैं वो सारे मसाले के खुशबू एक ही पौधा में आपको मिलेगी इस पौधा में। तो इस पौधों को आप लगा करके और आप अपने किचन को, किचन गार्डन में लगा करके अपने किचन को शोभा जो होता है वो बढ़ा सकते हैं। आप अपने जीवों का जो टेस्ट होता है उसको बढ़ा सकते हैं और इसको कैसे कैसे यूज करना होता है वो भी जानकारियाँ इस video में बताई गई है। चैनल पर pahli bar Aaye Hain To channel को subscribe करके और video को like ज़रूर करें। तो चलिए doston video start करते हैं। तो doston सबसे पहले बात करते हैं किसी भी डिश को बनाने के लिए हमें गरम मसाले का यूज इसलिए करते हैं ताकि उसमें टेस्ट अच्छे से आए, चाहे वो गरम मसाले के रूप में या तेज़ पत्ते के रूप में इस्तेमाल करते हैं या स्टार फली जो होता है उसको यूज करते हैं या दालचीनी जो होते हैं उसको यूज करते हैं, लौंग के यूज करते हैं। इसी प्रकार से इलायची होता है। ऐसे बहुत सारे जो होते हैं कि फल ही होते हैं जिसको हम मिला करके और गरम मसाले बनाया जाता है, उसको हम इस्तेमाल करते हैं अपने किचनों में टेस्ट बढ़ाने के लिए। तो सारे टेस्टों का तोड़ है ये पौधा। इस पौधा को लगा करके आप सभी जितने भी प्रकार के गरम मसाले का जो होते हैं टेस्ट होता है वो एक इसी पौधे से आप ले सकते हैं, एक ही पौधे में आपको मिल जाएगा। इसका जो पत्तियां होते हैं उसको यूज करके या नहीं तो इसका जो खाल होता है उसका भी यूज होता है, तो इसको इस्तेमाल करके आप टेस्ट अच्छे से ले सकते हैं। और ये जो होता है कि ऑल स्पाइस जो होता है ट्री होता है, मतलब सभी प्रकार के टेस्ट देने वाला जो होता है ये पौधा होता है। और इस पौधा को जो है साउथ इंडिया में लगाया जाता था और उधर जो होता है कि इसका इस्तेमाल अधिक होता था। अब ऐसा नहीं है doston, इसका पौधा जो होता है कि आप अपने राज्यों में लगा सकते हैं। सभी प्रकार के मिट्टी में जो होता है ये पौधा आराम से हो जाता है। और इस पौधे को लगाने के लिए जो होता है कि जैसे कि आप किसी भी पौधे को गमले में लगाते हैं उस प्रकार से आप इसको गमले में भी लगा सकते हैं या अपने गार्डन में लगा सकते हैं या अपने खेतों में भी इसको लगा सकते हैं। अब बात करते हैं इसके यूज के। तो इसको यूज करने के लिए जो इसका पत्ता होता है, जैसे कि दाल के तड़का लगाते हैं तो दाल के तड़के में जो होता है इसको पत्ते के दो पत्ते तोड़ करके और उसमें हम जैसे तेज़ पत्ता को यूज करते थे वैसे ही जो होता है कि इसके पत्ते दो तोड़ करके यूज करेंगे तो टेस्ट आपका दाल का बढ़ जाएगा। या कोई भी अगर आप सब्जी का डिश बनाते हैं तो उसमें जो होता है कि तेल डाल करके और उसमें इस पत्ते को दो से तीन पत्ते तोड़ करके और डालते हैं तो सभी जो होते हैं कि मसाले का टेस्ट आपके उस डिश में आ जाता है। तो इस प्रकार से जो होता है कि ये काम करता है और टेस्टों का बढ़ाता है। और देख रहे हैं doston कि ये पौधा जो है तकरीबन चार से साढ़े चार साल तक का ये पौधा है। और doston एक बहुत अच्छी बात यह है कि ये पौधा जो है सभी नर्सरी पर जो होता है कि लगभग उपलब्ध होता है। इसको ऑल गरम मसाले ट्री के नाम से जाना जाता है, या आप बोलेंगे कि हमें सभी प्रकार के स्वाद वाले गरम मसाले का पौधा चाहिए तो वो आपको दे देंगे।